हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ओर से ग्रेड बी की जो पोस्टें हैं दोस्तों उनके बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो ऑफिसर लेवल की वैकेंसी होती है। तो यहाँ पर देखिए इसके बारे में हम यहाँ पर ये देखने वाले हैं कि इसके लिए सिलेबस वगैरह जो है वो क्या रहता है, क्या कुछ आपको तैयार करके जो है जाना होता है एग्ज़ाम देने के लिए, और इसका जो एग्ज़ाम है वो कितने फेजेस में होता है, फीस जो है वो कितनी जो है वो ली जाती है, मतलब जैसे आप फॉर्म वगैरह फिलअप करोगे तो उसके लिए कितनी फीस आपको पे करनी है, और किस तरीके से ये जो फीस है वो आपको पे पे करनी है, फॉर्म जो है किस तरीके से अप्लाई किया जाएगा, तो वो तो आप यहाँ पर सामने देख ही रहे हो दोस्तों। जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ पर ऑनलाइन जो है वो फिलअप किया जाता है। देखिए यहाँ पर मोड ऑफ जो एप्लीकेशन रहता है, तो जब भी ये एप्लीकेशन फॉर्म निकलेंगे वो आपको ऑनलाइन फिल करने हैं, जिसके लिए आपको बैंक की वेबसाइट पर जाना होता है, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं www.rbi.org.in, ये जो बैंक की वेबसाइट है तो इस पर आपको जाना होता है। और उसके अलावा अब यहाँ पर क्या है, हम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें ही कवर करने करेंगे ताकि ये जो वीडियो है ये थोड़ा सा दोस्तों लंबा ना हो, आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। देखिए यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर 3/8/2023 2024 के अकॉर्डिंग में जो यहाँ पर वैकेंसी निक, निकाली गई थी, ये जो यहाँ पर ऑफिसर्स ग्रेड बी की वैकेंसी, देखिए यहाँ पर officer in grade B general की जो वैकेंसी है टोटल 222 निकाली गई थी, जो कैटेगरी वाइज डिवाइड की गई थी। फिर यहाँ पर officers in grade B DEPR की जो वैकेंसी टोटल 38 है, जो यहाँ पर कैटेगरी वाइज डिवाइड की गई है। इस तरीके से officer in grade B DSIM की यहाँ पर जो टोटल वैकेंसी है 31 निकाली गई थी, जो कि यहाँ पर कैटेगरी वाइज डिवाइड की गई है। ठीक है, तो ये इस तरीके से जो पोस्टें हैं ये निकाली जाती हैं। बात करें दोस्तों कि अगर आप यहाँ पर सेलेक्ट हो जाते हैं, मान लीजिए ग्रेड बी की वैकेंसी निकाली गई आरबीआई की ओर से, आपने फॉर्म फिलअप किया, एग्जाम दिया, उसके बाद इंटरव्यू वगैरह इंटरव्यू वगैरह है जो आपका हो गया, उसके बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट हो गए, तो आपकी सैलरी जो है वो यहाँ पर क्या रहेगी, ठीक है, जो आपको पेमेंट मिलने वाली है तो वो क्या रहेगी, तो पेमेंट यहाँ पर अच्छी खासी आपको देखने को मिलेगी दोस्तों। अभी मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। देखिए यहाँ पे देखिए पे स्केल बेसिक जो है, बेसिक यहाँ पर दिखाया गया है 55,200 पर मंथ, लेकिन बेसिक के ऊपर दोस्तों और भी कई सारे जो अलाउंसेज हैं वो आपको मिलते हैं, जैसे यहाँ पर special allowance, grade allowance, dearness allowance, local compensatory allowances allowance, और यहाँ पर स्पेशल ग्रेड अलाउंस है, लर्निंग अलाउंस है, हाउस रेंट अलाउंस है, जो कि टाइम टू टाइम जो भी मिलता होगा, मतलब जैसे मान लीजिए 2025 या 2026 जब भी आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे सेलेक्ट होंगे, उस टाइम पर जो भी यहाँ पर हाउस जो रेंट है वो दिया जा रहा होगा, या जो भी उस टाइम पर जो बेसिक पे आपकी रखी होगी, तो उस हिसाब से जो है वो यहाँ पर आपको दिया जाएगा। तो approximately without H R H R A की अगर हम बात करें, मतलब बिना हाउस रेंट अलाउंस की अगर हम बात करें, तो आपकी जो यहाँ पर पेमेंट है टोटल एक लाख सोलह हजार नौ सौ चौदह रुपये बनता है, जो कि एक अच्छा खासा अमाउंट आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा पंद्रह परसेंट बेसिक पे जो भी होगी आपकी, उसका पंद्रह परसेंट आपको मिलेगा हाउस रेंट, यानी H R A house rent allowance, ये आपको दिया जाएगा। मतलब एक तो हो गया कि आपको खुद से ही बैंक अरेंज करके दे रहा है कि आपके रहने का, कि कहाँ पर आपको रहना है, ये जो जितना भी मतलब काम है ये बैंक खुद करके दे देता है आपको। लेकिन दूसरा हो गया कि अगर बैंक की ओर से प्रोवाइड नहीं किया गया अकोमोडेशन, तो फिर यहाँ पर क्या है, पंद्रह परसेंट बेसिक पे पे जो भी बनेगा आपका, जैसे अगर पचपन हजार दो सौ पे ही अगर हम बात करें तो पचपन हजार दो सौ पे अगर आप पंद्रह का करोगे तो ये बनता है लगभग कोई आठ हजार दो सौ, दो सौ कुछ रुपए, इस तरीके से आप बी एस सी जो मान के चलिए, तो इतना आपको हाउस रेंट जो है अलाउंस मिलता है, ठीक है। आ, उसके अलावा दोस्तों थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते कुछ और हम देख लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या है, अ, सबसे पहले तो सिटीजन ऑफ इंडिया आप होने चाहिए। अगर भारत के नागरिक हैं, आपको पता है दोस्तों भारत के नागरिक हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। और जो एज होती है, एज होती है एक तो यहाँ पर आप इक्कीस साल तक मतलब होने चाहिए, इक्कीस साल के आप हो जाने चाहिए और ज्यादा से ज्यादा तीस साल के आप होने चाहिए। इसके अलावा अगर कोई कैटेगरी है आपकी, जैसे एस सी एस टी, आप जानते ही हैं दोस्तों, इनको रिलैक्सेशन मिलता है, एज में भी रिलैक्सेशन मिलता है, हर चीज में इनको रिलैक्सेशन दिया जाता है। तो अगर आपकी कैटेगरी है, आप उसका बेनिफिट आपको मिलेगा, यहाँ पर आपको रिलैक्सेशन देखने को मिलता है, हर जगह देखने को मिलता है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं। नीचे स्क्रॉल होने के बाद अब यहाँ पर देखिए जो जनरल ग्रेड बी की वैकेंसी है, और यहाँ पर देखिए इसके लिए ग्रेजुएशन आपने किया हो, किया होना चाहिए साठ परसेंट मार्क्स के साथ। लेकिन अगर आप दोस्तों किसी कैटेगरी में आते हैं तो पचास परसेंट से अगर आपने मतलब पचास परसेंट जैसे S C S T P W D से है तो पचास परसेंट मतलब दस परसेंट का आपको यहाँ पर सीधा यहाँ पर रिलैक्सेशन है, ठीक है ना। तो ये देख लीजिए आप। इसी तरीके से नेक्स्ट यहाँ पर officers in grade B DEPR की बात करें, इसके लिए मास्टर डिग्री आपने की होनी चाहिए। देख लीजिए यहाँ पर अच्छे से आप चेक कर लीजिएगा। उस तर, और इसी तरीके से फिर DSIM की बात करें यहाँ पर, तो इसके लिए भी आपने master degree statistics, mathematical statistics, mathematical economics, इस तरीके से यहाँ पर किया होना चाहिए। 55% जो मार्क्स हैं 55% मार्क्स के साथ में। या फिर देख लीजिए मास्टर डिग्री आपने मैथमेटिक्स के साथ किया होना चाहिए 55% मार्क्स के साथ, या फिर और में आप और भी यहाँ पर देख लीजिएगा जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उस हिसाब से फिर आप यहाँ पर अप्लाई कर लीजिएगा दोस्तों।
थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं। नीचे स्क्रॉल होने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो स्कीम है सिलेक्शन की, कि मतलब यहाँ पर इन पोस्टों के लिए किस तरीके से आपको यहाँ पर सिलेक्ट किया जाएगा, तो मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि सबसे पहले तो यहाँ पर आपको रिटन एग्जाम देना पड़ेगा, जो भी फेज फर्स्ट और फेज सेकंड में होगा। यानी पहले फेज फर्स्ट का आपको एग्जाम दिया जाएगा, उसमें अगर आप क्वालिफाई हो जाते हो फिर फेज सेकंड आपका एग्जाम होगा, अगर उसमें भी आप क्वालिफाई हो जाते हो तो फिर फाइनली आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और इंटरव्यू के लिए जब आपको कॉल किया जाएगा, मतलब आपको बुलाया जाएगा, तो फिर उस टाइम पर आपकी फाइनली उसके बाद सिलेक्शन हो जाती है, ठीक है। तो ये एक प्रोसेस होता है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिएगा कि भाई आपके जो ऑनलाइन सेंटर्स हैं वो फेज फर्स्ट के लिए कौन-कौन सी जगहों पर आपके जो सेंटर्स है ये होते हैं। लगभग हर स्टेट में आपको सेंटर जो है देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। फिर यहाँ पर इसी तरीके से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर बताया गया है जो फेज सेकंड है उसमें जो जनरल है फेज सेकंड में जो आपका एग्जाम है जनरल जो यहाँ पर जो ऑफिसर्स की पोस्टें हैं उसके लिए यहाँ पर देख लीजिए सेंटर्स कौन-कौन सी जगहों पर आपके जो सेंटर्स हैं उनके नेम यहाँ पर बताए गए हैं। फिर फेज फर्स्ट और फेज सेकंड जो DEPR और DSIM है उसके लिए यहाँ पर जो आपका सेंटर बनेगा वो कुछ इन जगहों पर जो नाम यहाँ पर मेंशन किए गए हैं इन जगहों पर आपका सेंटर होने वाला है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम फीस की बात करें कि भाई जैसे फॉर्म लग फॉर्म लगना स्टार्ट हो गए तो अब आपको फीस कितनी पे करनी है तो वो देख लीजिए। S C S T P W D वालों को यहाँ पर, इन कैटेगरी वालों को यहाँ पर भी छूट मिल रही है। फीस में तो आपको पता ही है सौ ही रुपये आपको मतलब देना है और आपका जो फॉर्म है वो फिलअप हो जाएगा, ठीक है। फिर अगर जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो इनको यहाँ पर आठ सौ पचास रुपये फीस देना है, प्लस अठारह परसेंट का जीएसटी भी लगेगा, तो जो भी मिलाकर आपको फीस बनेगी वो आपको पे करनी है। और अगर आप मान लीजिए आरबीआई के कोई एम्प्लॉय हैं, स्टाफ हैं, तो उनको यहाँ पर वो अगर अप्लाई करेंगे यहाँ पर इन पोस्टों के लिए तो फिर यहाँ पर उनको किसी भी तरह की फीस जो है वो पे नहीं करनी है, ठीक है। आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो इसके अलावा दोस्तों थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके हम ये देखना चाहते हैं कि भाई जो फेज फर्स्ट में जो मतलब आपको जो एग्जाम आपका होगा तो उसमें क्या-क्या आपको तैयार करना है, ठीक है, वो भी थोड़ा सा हम देख लेते हैं। इसके लिए हमें थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना पड़ेगा और आप थोड़ा सा बने रहें दोस्तों। नीचे स्क्रॉल होने के बाद यहाँ पर बताया गया है किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं और ये सारी जानकारी यहाँ पर बताई गई है। तो अगर इसको भी आप देखना चाहते हैं तो देख तो सकते हैं दोस्तों, लेकिन हम थोड़ा सा अभी सिलेबस को ही देखने वाले हैं कि क्या कोई सिलेबस होता है जो आपको तैयार करना होता है।
अब देखिए दोस्तों, फेज फर्स्ट की अगर हम बात करें, ठीक है, जो ऑनलाइन एग्जाम आपका लिया जाता है ये ऑब्जेक्टिव टाइप का होता है, जिसमें जनरल अवेयरनेस, जन, इंग्लिश लैंग्वेज और क्वांटिटी एप्टीट्यूड और रीजनिंग से क्वेश्चंस होंगे आपके, ठीक है। 120 मिनट का आपको टोटल टाइम दिया जाएगा पेपर को करने के लिए। तो ऑब्जेक्टिव टाइप में आपको पता ही है दोस्तों कि इसमें जो है चार पांच ऑप्शन होते हैं, जिसमें से जो भी राइट होता है वो आपको जो है चूज करना होता है आंसर, ठीक है। एक होता है डिस्क्रिप्टिव टाइप। तो देखिए फेज जो सेकंड आएगा, अगर फर्स्ट आपका क्लियर हो जाएगा फिर फेज सेकंड ऑनलाइन एग्जाम हो जाएगा, ऑनलाइन एग्जाम लिया जाएगा। तो ये जो ऑनलाइन एग्जाम है इसमें आपको देखिए यहाँ पर ये इकोनॉमिक्स एंड सोशल इश्यूज से आपको जो है क्वेश्चंस होंगे और फिफ्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, फिफ्टी परसेंट डिस्क्रिप्टिव टाइप का होगा, जिसमें आपको टाइप करना होगा कीबोर्ड की हेल्प से, ठीक है। सौ मार्क्स का ये टोटल रहेगा, जिसमें से आपको दो घंटे का टाइम दिया जाता है करने के लिए। आ, ये पेपर सेकंड है, देखिए पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड ये हो गया, फिर पेपर थर्ड ये हो गया। तो यहाँ पर आप सारी चीजें देख लीजिए कितना क्या टाइम दिया जाएगा करने के लिए और क्या-क्या चीजें हैं जो आपको पूछी जाएंगी, ऑब्जेक्टिव कितने वेटेज का होगा और इस तरीके से डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्रिप्टिव जो है वो कितना, जो इसका जो वाटेज है वो कितना होगा। फिर ये दो, दोनों चीजें जब क्लियर हो जाती है तो यहाँ पर देखिए interview, candidate will be shortlisted for interview, candidates को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा इंटरव्यू के लिए based on the aggregate of marks obtained in phase. जो फेज सेकंड में पेपर फर्स्ट है, पेपर सेकंड और पेपर थर्ड, मतलब इनको प्लस करके फेज सेकंड में इन, इन तीनों को प्लस करके जो भी मार्क्स आप ऑब्टेन करोगे उसी बेसिस पर फिर आपको यहाँ पर शॉर्टलिस्ट किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। समझ में आ रहा है ना? फिर यहाँ पर सिलेबस जो है वो जो है आप आगे देख लीजिए। ये जो सिलेबस है इकोनॉमिक्स एंड सोशल इश्यूज में आपको क्या-क्या जो नीचे सब टॉपिक्स हैं जो आपको तैयार करके जाना है वो आप एक बार यहाँ पर चेक करेंगे इस तरीके से। फिर जो है सजेस्टेड रेफरेंस मटेरियल भी इन्होंने यहाँ से बताया है, वो भी आप यहाँ पर देखोगे। पेपर सेकंड जो इंग्लिश राइटिंग है वो भी आप यहाँ पर देख लीजिए। पेपर थर्ड में the paper on English shall be framed in manner to access the writing skill including expression and understanding of the topic. उसके बाद यहाँ पर पेपर थर्ड जो होता है इसमें होता है जनरल फाइनेंस एंड मैनेजमेंट। तो फाइनेंस सिस्टम में देख लीजिए यहाँ पर नंबर वन है structure and functions of financial institutions, जैसे यहाँ पर नीचे banking system in India, NABARD है, एनएचबी है, एनएएफ, एनएबी, एफआईडी एटसेट्रा, ठीक है, non banking system, development and digital payment. तो इस तरीके का ये जो चीज़ें हैं ये आपको तैयार करके मतलब जाना है, ठीक है। तो वो आप यहाँ पर देख लीजिए, रेफरेंस मटेरियल को भी सजेस्ट किया गया है। फिर यहाँ पर मैनेजमेंट हो गया, ethics and work place and corporate governance.
Scheme of selection officer in DEPR DSIM. तो यहाँ पर officers in GRB grade B, DEPR और DSIM में किस तरीके की जो स्कीम है सिलेक्शन होने की वो यहाँ पर बताया गया है। तो इसके लिए भी यहाँ पर देख लीजिए, ऑनलाइन रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा, फोर पेपर्स होंगे, there are four papers for each examination, four papers होंगे जो है, there are four papers for the examination, four papers होंगे एग्जामिनेशन में। In phase first there will be paper paper first, तो फेज जो फर्स्ट होगा uh, उसमें जो है वो पेपर फर्स्ट होगा ऑब्जेक्टिव टाइप का on economics, and phase second होगा और डिस्क्रिप्टिव टाइप का ऑन इंग्लिश, ठीक है। In phase second there will be paper first, जो है जो पेपर फेज सेकंड होगा उसमें पेपर जो फर्स्ट है वो डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा इकोनॉमिक्स में, और जो पेपर सेकंड होगा वो डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा इकोनॉमिक्स, ऑन इकोनॉमिक्स, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देख देख लेना है दोस्तों, फेज सेकंड का यहाँ पर बताया गया है टाइमिंग वगैरह और कितने क्या मार्क्स का है वो भी यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। फेज सेकंड और फेज सेकंड, फेज फर्स्ट और फेज सेकंड दोनों को मिला के यहाँ पर 400 मार्क्स का टोटल रहेगा। कितना क्या टाइम दिया जाएगा वो भी आप यहाँ पर जो है वो देख सकते हैं। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं और नीचे स्क्रॉल होने के बाद फेज सेकंड जो है ऑब्जेक्टिव टाइप ऑन इकोनॉमिक्स, तो इसमें देख देख लीजिए क्या क्या चीज़ें जो है आपको तैयार करना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखनी है। इस तरीके से हर एक चीज़ के बारे में यहाँ पर जो है मेंशन किया गया है, जो जो चीज़ें आपको तैयार करनी है। फिर से यहाँ पर सजेस्टेड रेफरेंस भी जो है वो दिया है, जैसे इंडियन इकोनॉमिक में आपको क्या क्या तैयार करना है, और last two monetary policy report last two year, financial stability report last two year, ये तो ये यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, अब ये यहाँ पर क्या बताया गया है इसके बारे में, यह बताया गया है DSIM, ठीक है, ग्रेड बी DSIM के बारे में बताया गया है कि इसमें कितना क्या टाइम दिया जाएगा करने के लिए और क्या क्या पूछा जाएगा, इसके बारे में भी बताया गया है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि आपको ये जो सारी चीज़ें हैं ये जो है हेल्प मिल गई होगी इससे आपको। तो अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, और अगर किसी भी चीज़ के बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट के ज़रिए जो है वो बता सकते हैं रिगार्डिंग किसी पोस्ट को लेकर।